Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग के लिए एक बहुत बढ़िया सी फेस वॉश लेके आई हूँ, तो मैं उसका एक ऑनेस्ट वाला रिव्यू करूँगी। सो, uh, पहले एक चीज़ बता दूँ तो uh, ये बेसिकली teenagers के साथ होता है कि uh, आपके टीन एज पे, आपके ग्रोथ फेज़ में ना आपके बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस चलता रहता है, जिसके वजह से acne होना बहुत ही नॉर्मल बात है। एंड इसके साथ साथ आपको शायद हमेशा एक्सफोलिएट करने का टाइम भी नहीं मिलता, जिसकी वजह से आपका जो स्किन है वो डल हो जाता है, जो ग्लो होता है वो भाग जाता है एंड जो पिंपल का जो दाग होता है वो आपके स्किन में बैठ जाता है। सो, जिसकी वजह से आपका स्किन डैमेज हो जाता है एंड आपको अच्छा नहीं लगता। सो, uh, तो इन सब प्रॉब्लम्स का मैं एक सल्यूशन लेके आई हूँ। मैं एक फेस वॉश आप लोगों को आज बताऊँगी जो कि इन सब प्रॉब्लम्स का सल्यूशन है। ये कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, खुद के पैसों से ख़रीदा है, खुद आधे महीने तक यूज़ किया है एंड उसके बाद मैं ये ऑनेस्ट वाला रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। So this is from the Moms Co. तो this is the Moms Co natural vitamin C face wash with orange peel and pro vitamin B five. कुछ बेसिक से चीज़ों को देखते हैं एंड उसके बाद मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। So let's start. Okay, so इसका प्राइस है two hundred and ninety eight rupees. तो लाइक प्राइस ये है एम आर पी, बट नायका पे ये आपको दो सौ या उससे भी, कभी कभार उससे भी कम में मिल जाता है। एंड मॉम्स को के ऑफिशियल वेबसाइट में भी ये आपको मिल जाएगा। एंड now इसमें आपको क्वांटिटी मिल रहा है वन हंड्रेड एम एल। तो इसका एक से दो ड्रॉप आपके पूरे फेस एंड नेक के लिए काफ़ी है, ये बहुत दिनों तक चल जाता है। तो चलिए अब देखते हैं क्या क्वालिटी प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक ठाक है या नहीं। ये कुछ क्लेम करते हैं कि ये आपके पोल्यूशन एंड यूवी रे से डैमेज हुआ स्किन को ये ट्रीट करता है। एंड इसमें जो Orange peel है, सो आप लोग को दिखा दूँ, इसमें ना ऐसे Orange peel है, इसके अंदर छोटे छोटे ऐसे पार्टिकल्स हैं। सो ये Orange peel आपके स्किन को एक्सफोलिएट करता है, इसकी वजह से आपके स्किन में भी इम्प्योरिटीज़ होते हैं या जो dead skin cell होते हैं वो सब भाग जाते हैं। ये सब ब्रांड क्लेम करता है, बट हम ब्रांड की बात कहाँ मानते हैं, हमें तो जो देखते हैं उस पर भरोसा है। सो, चलिए अब इंग्रेडिएंट्स पे देखते हैं। तो मैंने इसकी इंग्रेडिएंट्स में कुछ वैसा ख़राब कुछ नहीं दिखा, बट बहुत लोग अभी बोल सकते हैं कि इसमें जाइलिटॉल है तो ये कैसे अच्छा है। So guys let me tell you, xylitol एक टाइप का अल्कोहल है, बट uh, अब आप लोग बोलोगे कि आप तो हमेशा अल्कोहल फ्री प्रोडक्ट्स यूज़ करने के लिए बोलते हो, but guys let me clarify कि जाइलिटॉल जो है वो एक लाइक नेचुरल अल्कोहल है जो शुगर से मिलता, शुगर जो चीनी है उससे मिलता है एंड that is actually very mild and आपके स्किन में ये मतलब ज़्यादा कुछ हार्म तो नहीं करता एंड ये आपके स्किन को ड्राई नहीं करता, इचिंग विचिंग ऐसा कुछ नहीं होता। So that is very good. And tell you यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना pro vitamin B five, vitamin B five को हम पेंटोथेनिक एसिड बोलते हैं and vitamin and pro vitamin अलग चीज़ होता है। सो प्रो विटामिन से विटामिन बनता है। सो एक्चुअली पैंथेनॉल से पेंटोथेनिक एसिड बनता है। So that is it. So इसमें हार्मफुल इंग्रेडिएंट ज़्यादा कुछ भी नहीं है and this is dermatologically tested and इसमें सब कुछ natural ingredients है। ये PETA certified है, cruelty free and Australian allergy certified. इसके अलावा ये टॉक्सिन फ्री है, Australian certified toxic free. So ये तो स्पेसिफिकेशंस अच्छे थे। ये पैराबन सल्फेट फ्री है जो बहुत ही अच्छी बात है। Now this is suitable for all skin type, ये हर skin type, dry to oily सबके लिए सूटेबल है। तो अभी मैं बताती हूँ कि क्या सच में ये अच्छा है, मुझे इसे यूज़ करने के बाद कैसा लगा। सो गाइस, um, यहाँ पे दो चीज़ मैं बताऊँगी। ये आपके स्किन में से, मतलब अभी मेरा स्किन प्रिटी मच oily है एंड इस ये आपके स्किन में से ऑयल एंड डर्ट को बहुत अच्छे से रिमूव करता है। ये एक बहुत ही अच्छा क्लेंज़र है। एंड एक और चीज़, मैंने uh, करीब दो हफ्तों से स्किन में कोई भी किसी भी तरह स्क्रब यूज़ नहीं किया। मैं तो मैं एक्चुअली देखना चाहती कि क्या ये सच में अच्छे से एक्सफोलिएट करता है या नहीं। So guys let me tell you, ये एक्चुअली बहुत अच्छे से एक्सफोलिएट करता है क्योंकि वरना मेरी स्किन ना बहुत ज़्यादा डल पड़ जाती है dead skin cell की वजह से, तो मुझे रेगुलर स्क्रब करना पड़ता है। बट ये आपके बट इसे यूज़ करते वक्त मुझे स्क्रब की एक्चुअली कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ी। ये एक्चुअली बहुत अच्छे से आपके स्किन को स्क्रब करता है। सो, अगर आपके पास एक्सफोलिएट करने का टाइम नहीं है सो आप इसे परचेस कर सकते हो। फेस वॉश एंड स्क्रब दोनों का काम एक साथ हो जाएगा। विटामिन सी जो है ये आपके स्किन को ब्राइट एंड लाइट बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसमें बहुत से अच्छे अच्छे ingredients like lemon oil, ascorbic acid, aloe vera juice, ऐसे बहुत से अच्छे ingredients हैं जो आपके स्किन को ना सिर्फ ग्लोइंग बनाएगा बल्कि आपके स्किन में से ना acne को भी भगाता है। एट the end एक चीज़ बताऊंगी, शायद बहुत लोगों को लगेगा इसका प्राइस थोड़ा सा हाई है, बट मुझे लगता है आप अगर थोड़ा पैसे देकर आपके स्किन को बचा सकते हो सो उसमें I guess कोई ख़राबी नहीं है। मतलब मैं बोलूँगी this is completely worth the product. I hope this review was helpful. So yeah.